हेलो एन वेलकम फ्रेंट्स मैं हूँ समीर आपका दोस्त और होस्ट उमीदे आप सब ठीक होंगे मैं भी ठीक हूँ यह मेरे रियल एस्टेट बिजनस आइडिया के सीरीज का सेकेंड वीडियो है पिछले वीडियो में मैंने आप लोगों को यह बताया था कि आप कैसे स्टार लिंक कैसे लें तो और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको यह भी चीज एक बताना यह चाहूंगा कि आपको रियल एस्टेट बिजनस चालू करने के लिए कोई ओफिस लेना ज़रूरी नहीं है आप अपने घर के अट्रस का इस्तेमाल करके भी अपना रियल एस्टेट बि दूट सकते हो अपने एक्सपीरियंस शेर कर सकते हो और दूसरे उन लोगों से कांटाक में आ सकते हो जो आप जैसे रियल एस्टेट बिजनस यह तो शुरू करना चाहते हैं यह तो शुरू कर चुके हैं तो फ्रेंड्स आज के वीडियो के अंदर हम यह डिसकस करने वाले real estate business के बारे में है कि आप ग्रहक कैसे लाओगे कोई भी business के अंदर जो है वो सबसे important होता है ग्रहक जो आपको पैसे देगा तो आपको ये समझना बहुत ज़रूर ही है कि जो real estate का जो business है इसके अंदर आपको जो ग्रहक है ये specific languages होती है वैसे ही ये language में real estate के business के अंदर कुछ अलग-अलग words है और अलग-अलग language इस्तेमाल होती है जिसमें outright का मतलब होता है बेचने वाला तो मैंने जो real estate agent लोगों से बात किया है आप लोगों के लिए research करने में तो मुझे ये पता चला है कि आज की date में घर बेचने वाले लोग बहुत कम है और जो बेच रहें उनको ऐसे ऐसे दामों पे बेचना है जो realistic नहीं है जो उनको मिलने वाला नहीं है तो उनके घर को बिकवाने के लिए उनके पीछे ग्रहक लगाने की महनत बहुत जादा करनी पड़ती है जबके leave and license leave and license से मेरा मतलब है घर भाड़े पे देना इसके बहुत सारे लोग है जो खुद के घरों को भाड़े पे देना चाते है और इसे बहुत सारे लोग है मार्केट में जो घर भाड़े पे लेना चाहते है तो मेरे हिसाब से आपको अपने वक्त को न बरबाद करने के लिए और जल्दी पैसा कमाने के लिए घर को रेंट जो है लीवेन लाइसेंस इस सेक्टर में कॉंसेंट करना चाहिए अगर आपको जो है वो महीने में शुरू आप में दो भी दो क्लाइंट भी मिल जाते जो रेंट पे लेरे घर on an average भीज हजार रुपे में तो इसमें मैं आपको यह भी बता दू कि आपको जो brokerage मिलेगी वो मिलेगी एक महीने का rent तो वो होता है 20,000 रुपे एक flat का तो 2 flat का हो गया 40,000 तो काफी होते I think so आज की date में अगे गरीब इंसान के लिए एक middle class इंसान के लिए 40,000 रुपे महीने के तो real estate business अपने आप में एक अच्छा business है और आपको target clients में leave and license के उपर ज़ादा concentrate करना चाहिए ये आज के वीडियो की seek है और आगे के वीडियो में मैं आपको एक और चीज़ ये बताऊँगा थर्ड वीडियो में कि आपको अपना real estate business जैसे आपने जो start किया है उसके कुछ registrations है जो करवाना ज़रूरी है इसके बारे में भी आपको बताइए तो आप वो थर्ड वीडियो ज़रूर देखिए जिससे आपको new idea मिले real estate के business को शुरू करने के लिए और एक successful बनाने के लिए जाने से पहले ये बोलूँगा कि ये एक series का वीडियो है और 10-12 वीडियो आने वाले सब देखिए ताकि आप real estate business में successfully आगे बढ़ सके आप लोगों के लिए हम research करते हैं और बहुत मेहनत करके लाते हैं ताकि आपसे हम ये knowledge share कर सकें इस knowledge share करने के लिए हमको आपसे कोई चीज की जरूरत ये गरज नहीं है सिर्फ आपके likes और comments की अगर आप एक like दबा दें और comment कर दें कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा अगर बुरा लगा तो वो भी लिख सकते हैं तो हमें बहुत खुशी होगी और हाँ जो हमने real estate agents के लिए जो नवे बनने वाले और जो already है जो group बनाए उसको भी joint कीजिए ये सब आपकी मेहनत के लिए हम कर रहे हैं ताकि आप आगे बढ़े और आप successful हो एक अच्छे business में तो उमीदे आपको ये अच्छा लगा होगा thanks for watching, bye bye